सिंदूर के डिब्बे में रखेंगे यह चीज तो पति होगा अमीर। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, हर हर महादेव। दोस्तों, विवाहित स्त्रियों के लिए सिंदूर लगाना हिंदू धर्म में अनिवार्य माना जाता है। ये न केवल महिलाओं के भाग्य से जुड़ा होता है, बल्कि उनके पति की लंबी उम्र और सुहाग की निशानी को भी दर्शाता है। हिंदू धर्म में सभी महिलाओं के पास सिंदूर रखने के लिए सिंदूरदानी जरूर होती है। हमारे शिव पुराण आचार्य प्रदीप मिश्रा जी कहते हैं कि महिलाओं को केवल सिंदूर की डब्बी में कुछ ऐसी खास चीजें रख लेने से पति की उम्र बढ़ा सकती है और अपने लिए मानसिक तौर पर सुख समृद्धि पा सकती है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं गुरुजी के बताए वो अच्छा उपाय, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो नमस्कार दोस्तों, Sanyasi GK चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं आचार्य प्रदीप मिश्रा जी के सिंदूर की डब्बी का वो महा उपाय जो आपके सुहाग की उम्र चुटकियों में बढ़ा देगी। गुरुजी कहते हैं कि आज के मॉडल जमाने में ऐसे तो महिलाएं बिंदी और सिंदूर लगाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करती हैं, लेकिन जो महिलाएं सिंदूर और बिंदी लगाती हैं वो इस बात का भी ध्यान नहीं रखते हैं कि उन्हें किन किन नियमों का पालन करना चाहिए। शास्त्रों में लिखा है कि महिलाओं की बिंदी और सिंदूर उनके सुहाग की पहली निशानी होती है। तो महिलाओं को कभी भी अपनी बिंदी और अपना सिंदूर किसी भी दूसरी महिला को नहीं देना चाहिए और न ही किसी का सिंदूर बिंदी मांग कर लगाना चाहिए, क्योंकि अगर आप भी किसी की बिंदी या सिंदूर मांग कर इस्तेमाल करते हैं या फिर किसी बिंदी या सिंदूर किसी और को दे देते हैं, साथ ही आप अपने पति की उम्र भी घटा रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि अगर आपकी बिंदी और सिंदूर अगर किसी स्त्री को लगाने के लिए दे दिया जाए तो आप अपने सौभाग्य भी उस स्त्री को दे देते हैं, और अगर किसी की भी बिंदी या सिंदूर मांग कर इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस सती का दुर्भाग्य आपके पास आ जाता है। तो कभी भी किसी का सिंदूर या बिंदी लेन देन करने से पहले इन बातों का जरूर ध्यान रखें और भूल कर भी किसी को बिंदी या सिंदूर न दे। इसके अलावा महिलाओं को गीले बालों में सिंदूर बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए और न ही अपने सिंदूर को बालों में छुपाना चाहिए, क्योंकि आजकल के मॉडल जमाने में महिलाओं को सिंदूर लगाकर बाहर निकलने में शर्म सी आती है और वो तेरे मेरे हेयर स्टाइल करके सिंदूर को छुपाकर चलती है, मानो उसे सिंदूर लगाकर निकलने में शर्म है। लेकिन ऐसा करने से उनके पति के मान सम्मान में कमी आ जाती है और उन्हें समाज में प्रतिष्ठा नहीं मिलती। इसके अलावा गुरुजी यह भी कहते हैं कि अगर आप भी किसी पवित्र स्थान पर जाते हैं या फिर अगर आपको कामाख्या मंदिर जाने का सौभाग्य प्राप्त होता है तो वहां से सिंदूर अवश्य लेकर आए और इस सिंदूर को अपने सिंदूरदान में मिला दें। ध्यान रखें कि ये सिंदूर कभी खत्म न हो और लगातार इसी सिंदूर का आपको इस्तेमाल करते रहना है। ऐसा करने से आपका सुहाग दीर्घायु होगा और आपके पति की उम्र लगातार बढ़ती जाएगी।
इसी के साथ गुरुजी ने महिलाओं को यह भी कहा है कि अगर कामकाजी महिला है और हर रोज सिंदूर नहीं लगा सकती तो कोशिश करें कि तीज त्योहार वाले दिन अपनी मांग जरूर भरे और अपने पति से अपनी मांग जरूर भरवाए। इसके अलावा महिलाएं अपनी मांग जितनी लंबी भरती हैं, उनके पति की उम्र भी उतनी ही लंबी होती है। और जो महिलाएं हर रोज सिंदूर लगाती हैं, उनका आज्ञा चक्र मजबूत होता जाता है और ऐसी महिलाओं का मानसिक तनाव और परेशानियों से भी नाता दूर होता जाता है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों की आज की यह वीडियो आपके लिए लाभकारी होगी और आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। हर हर महादेव दोस्तों, धन्यवाद।